किस हिसाब से कहते हैं भाई, हम लोग जब यहाँ पर एमपी थे, कोई बिहार का आदमी आता था इलाज के लिए तो एम्स के लिए आता था, और हम लोगों की ये ड्यूटी रहती थी कि हम सब लोगों का इलाज कराएं। हमको बड़ा आश्चर्य हुआ कि दिल्ली सरकार के कौन अस्पताल में भाई बिहार से आदमी आएगा, पांच सौ रुपया का गाड़ी भाड़ा लगा करके यहां पर आएगा पांच लाख। अरे यहां तो मदद हो रही है भाई, केंद्र सरकार की स्कीम है आयुष्मान भारत स्कीम, जिसमें गरीब परिवार को इलाज में मदद के लिए पांच लाख रुपए तक की सहायता होगी। और हम लोग तो दो हज़ार सात से ही चला रहे हैं, स्कीम चला रहे हैं। कोई अगर बीमार है उसके इलाज के लिए हम लोग मदद करते हैं। अगर परिवार की आमदनी ढाई लाख रुपया है सालाना, तो उससे उसके उसके नीचे वाले तमाम लोगों को हम लोग इतनी मदद करते हैं। कोई बीमारी के इलाज में जितनी जरूरत है उतनी मदद हम लोग करते हैं, अधिक से अधिक मदद करते हैं। और अब तो आयुष्मान भारत स्कीम आ गया। अब इसके बाद ये कहना कहां से भाई पांच लाख रुपया खर्चा करते हैं, जब यह आयुष्मान भारत स्कीम भी नहीं लागू किया। तो भाई मुझको तो बहुत आश्चर्य होता है कि कौन-कौन लोग यहां के हैं और कितनी बड़ी संख्या में यहां पर बिहार और पूर्वांचल के लोग हैं, अन्य राज्यों के लोग हैं, उनके साथ इस प्रकार से ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। और जो लोग को भी मौका मिला है दिल्ली में सरकार चलाने का, हमने पहले भी कहा, सबको मालूम है, अरे दिल्ली तो देश की राजधानी है, दिल्ली तो सबकी है, और उसमें काम करने का मौका मिला और आपने क्या काम किया। इसलिए मैं तो यही कहूंगा कि सब लोग पूरा अलर्ट रहिए। और ये लोग कोई काम किए हैं जी, एक बात जान लीजिए, हम लोग तो हर क्षेत्र में काम किए, परिवहन के क्षेत्र में भी काम किया है। हम लोग बिहार से दिल्ली आने के लिए कई बस की सेवाओं की शुरुआत कराई। आई जो दिल्ली सरकार है उससे अनुमति मांगे कि उसको दिल्ली तक आने का मौका दीजिए, आपको मालूम है नहीं दिया आज तक मौका, नहीं दिया आज तक मौका। और गाजियाबाद तक लोग आते हैं, माने उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद तक पटना से चल करके बस आता है गाजियाबाद तक, और गाजियाबाद के बाद यहां आते हैं। किसका मदद किए हैं भाई? अरे यार रहता हूं जाएगा नहीं अपने पुराने घर पर, वहां से उसके और घर के दूसरे लोग आएंगे नहीं, ये राजधानी अन्य लोग आएंगे नहीं, तो ट्रेन से लोग आते हैं, कई तरह से लोग आते हैं, लेकिन बस की भी सुविधा दी तो दिल्ली तक आने नहीं दिए। हम तो कहेंगे भाई जितने भी bihari लोग हैं याद रखिएगा, अपना एक वोट बर्बाद नहीं करिएगा, इनको बता दीजिए।
और यहां पर एक एक वोट अपना दीजिए एनडीए को, यहां से ठीक है। हम लोगों के उम्मीदवार लड़ रहे हैं और बहुत अच्छे उम्मीदवार। आप सोच लीजिए, कैंसर के स्पेशलिस्ट हैं और ये पहले भी रह चुके हैं एमएलए। आज जब ये एमएलए होंगे और आगे बढ़ेंगे, हम लोगों को पूरा विश्वास है नड्डा साहब का इन पर मेहरबानी रहेगा, ये और आगे बढ़ेंगे, अभी हमको पूरा भरोसा है।